खुशखबरी है आज आप लोगों के लिए, जिसका इंतजार आप बहुत लंबे समय से कर रहे थे, वो लॉन्च हो चुका है competition community का Audio Course. छत्तीसगढ़ के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी आप इस Audio Course के माध्यम से कर सकते हैं। इस Audio Course के प्रति जो मेरा व्यक्तिगत अनुभव है वो ये कहता है कि अगर आप डिप्टी कलेक्टर बनना चाहते हैं, अगर आप छत्तीसगढ़ के किसी प्रतियोगी परीक्षा को पास करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। रिसोर्सेज की ही कमी थी ना, संसाधनों की ही कमी थी ना, वो हम आपको उपलब्ध करवा रहे हैं। लाखों रुपया या कोई मोटी रकम खर्च करने की जरूरत नहीं है, एक ऐसी कीमत जो कोई भी अफोर्ड कर सकता है। अगर आप यहाँ देखोगे विडियो लेक्चर के साथ आपको competition community की सभी किताबों के पीडीएफ सिर्फ चौदह सौ पचास रुपये में मिल रहे हैं। एक सब्जेक्ट के अगर आप विडियो लेक्चर यहाँ पर देखोगे तो मात्र आपको सौ रुपये में मिल रहे हैं। तो आप संसाधनों की फिक्र और रिसोर्सेज की फिक्र छोड़ दो। अगर आप में है कि आपको डिप्टी कलेक्टर बनना है, अगर आपको छत्तीसगढ़ के किसी प्रतियोगी परीक्षा को पास करना है, तो यह Audio Course आप लोगों के लिए है। मेरा सुझाव है आप इसे परचेस कर ही लें। इस Audio Course में और भी बहुत सारे फायदे हैं। कैसे? आप हमारी क्वालिटी बहुत अच्छे तरीके से जानते हो। जैसे अगर आपने किसी दोस्त को शेयर किया या अगर अपने रिलेटिव्स को शेयर किया इस Audio Course के बारे में, और अगर जब वो परचेस करते हैं तो यहाँ पर एक रिफ़र पूछा जाएगा। वो रिफ़र बाय, यहाँ पर अगर वो आपका मोबाइल नंबर डालते हैं और इसे सबमिट करते हैं और आपके रिफ़र से वो परचेस करते हैं तो आपको competition community के तीन महीने की मैगजीन बिल्कुल मुफ्त मिलेगी। तो आपको भी फ़ायदा है, आपके दोस्त तक भी सही रिसोर्सेज पहुंच जाएंगे, वो भी तैयारी कर सकता है। तो आप इस तरह से इस Audio Course से जुड़कर बहुत सारे फ़ायदे ले सकते हो। तो फिर ज़्यादा सोचिए मत, मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ ना। अधिक जानकारी के लिए आप विजिट कर ले हमारी वेबसाइट competition community dot com या फिर आप हमें इन दिए गए नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, competition community के इस ऑडियो सीरीज में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान। दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रतियोगी परीक्षा में काफ़ी महत्वपूर्ण विषय माने जाने वाला पर्यावरण विज्ञान को। इसके लिए हम competition community की बुक पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी को लेते हैं और इसे चैप्टर नंबर वन से प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, आपको पेज नंबर वन में दिख रहा होगा चैप्टर वन, हेडिंग है पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, और उसके बाद देख रहे होंगे एक सब हेडिंग है, दिख रहा होगा आपको पारिस्थितिकी या इकोलॉजी। तो इकोलॉजी क्या है ये सब तो हम जानेंगे ही। सबसे पहले प्रारंभ करते हैं कि इकोलॉजी शब्द को सबसे पहले किसने दिया था। तो अर्नेस्ट हैकल ने सबसे पहले इकोलॉजी शब्द दिया था और फादर ऑफ इकोलॉजी यानी पारिस्थितिकी जो पिता कहलाते हैं रीटर को कहा जाता है। प्रोफेसर रामदेव मिश्रा को फादर ऑफ इंडियन इकोलॉजी कहा जाता है, यानी कि भारतीय पारिस्थितिकी के जनक। ठीक है, इसके अतिरिक्त आप देख रहे होंगे चौथा महत्वपूर्ण तथ्य, वार्मिंग ने इकोलॉजी शब्द को पहली बार पौधों के अध्ययन के लिए प्रयोग किया था। तो ये तथ्य आप बिल्कुल नोट कर लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं कि इकोलॉजी है क्या। इकोलॉजी वास्तव में एक ग्रीक वर्ड है और इकोलॉजी को ग्रीक भाषा में ओ इकोलॉजी कहा जाता है। और ओ इकोलॉजी को अगर आप उसको संधि विच्छेद करते हैं तो ओइकोस प्लस लोगोस, ओइकोस माने रहने का स्थान, लोगोस यानी अध्ययन। तो इसे आप ओ इकोलॉजी कहेंगे। उसके बाद यही ओ इकोलॉजी बाद में आगे चलकर ओ इकोलॉजी कहा जाने लगा। ठीक है, अब आप ये समझ गए होंगे। अब ये इकोलॉजी क्या है इसे हम देखते हैं कि जीव तथा पर्यावरण। देखो, सबसे पहले क्या है, पर्यावरण में जो है दो प्रकार के घटक होते हैं, एक होगा जैविक घटक, दूसरा होगा अजैविक घटक। जिनमें जीवन है वो जैविक घटक है, जिनमें जीवन नहीं है वो अजैविक घटक है। ठीक है, तो जब जीव एवं पर्यावरण की बात की जाती है, दोनों एक दूसरे पर प्रत्यक्ष तौर पर निर्भर होते हैं, ये याद रखिएगा। तो जीव तथा पर्यावरण, आप बुक में अगर देख रहे होंगे पहला बुलेट, जीव तथा पर्यावरण हमेशा अन्योन्य आश्रित यानी एक दूसरे पर आश्रित होते हैं, परस्पर संबंधित होते हैं तथा परस्पर अभिक्रियाशील होते हैं। ये आप नोट कर लिए। इसके बाद दू-, दूसरा तथ्य देखते हैं, जीव तथा उसके पर्यावरण के मध्य पाए जाने वाले परस्पर संबंधों के अध्ययन को इकोलॉजी कहते हैं। तो इकोलॉजी है क्या? विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीव एवं उसके पर्यावरण के मध्य पाए जाने वाले परस्पर संबंधों के अध्ययन को इकोलॉजी कहते हैं। ठीक है, अब देखते हैं थोड़ा डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। पारिस्थितिकी वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत समस्त जीवों तथा भौतिक पर्यावरण के मध्य उनके अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अब वर्तमान समय में ये पारिस्थितिकी की संकल्पना को काफी विस्तार रूप दे दिया गया है। वो क्या है? अब पारिस्थितिकी अंतर्गत न केवल पौधों या जंतुओं या उनके पर्यावरण के बीच संबंधों का अध्ययन किया जाता है, बल्कि समाज एवं उसके भौतिक पर्यावरण की अंतरक्रियाओं का भी अध्ययन किया जाता है। आप ये समझ गए होंगे, पर्यावरण में जैविक घटक हैं, अजैविक घटक हैं, उनका पर्यावरण के साथ सीधा-सीधा क्या है, जो संबंध होता है, उसके अध्ययन को हम इकोलॉजी कहते हैं। आप ये समझ गए होंगे। अब आगे हम बढ़ते हैं कि पहला जो इसमें देख रहे होंगे, आपको एक काफ़ी महत्वपूर्ण डायग्राम दिया गया है पेज नंबर वन में। तो इसमें देख रहे होंगे ए एक जीव है और बहुत सारे ए मिलके क्या बना रहे हैं, पॉपुलेशन या समष्टि बना रहे हैं। यानी समान प्रकार के जीवों का समूह क्या होगा, पॉपुलेशन या समष्टि होगा। उसके बाद देखते हैं कि ए ए प्रकार है, बी बी प्रकार है, सी सी प्रकार है।
तो ए बी सी तीन प्रकार के वहां पे वैरायटी दिख गई। ये तीनों क्या हैं, आपके समुदाय के अंतर्गत गिने जाते हैं। ठीक है, तो ए प्रकार के, बी प्रकार के और सी प्रकार के तीन प्रकार के जीव यहाँ हैं और जीवों का समूह है, तो इसे हम क्या कहते हैं, Community या समुदाय। उदाहरण भी रख सकते हैं, मान लो ए को आप एक टाइगर मान लीजिए, तो बहुत सारे टाइगर मिलके टाइगर की पॉपुलेशन बनाएंगे। मान लो कोई जंगल के अंतर्गत आप काउंट कर रहे हैं, तो अब उस जंगल के अंदर टाइगर भी हो सकते हैं, लोमड़ी भी हो सकती है, खरगोश भी हो सकता है। तो ए को टाइगर माने, बी को आपने लोमड़ी माना, सी को खरगोश माना, तो ए बी सी तीन प्रकार की वैरायटी आपको दिख गए। मान लो डी प्रकार के कोई और वैरायटी लेते हैं तो वहाँ पे जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं उनको आप शामिल कर लीजिए। ई प्रकार में आप ग्रास को शामिल कर लीजिए, घास को। तो वो सभी क्या हैं, वास्तव में जीव ही तो हैं। तो इस प्रकार किसी क्षेत्र में बहुत सारे जीवों के समूह को हम समुदाय या Community कहते हैं। ये समझ गए आप। इसके बाद आप देखते हैं, यदि ये समुदाय का काफी बड़ा रूप हो, समुदाय को ये जितने प्रकार के जीव हैं, इन जीवों को हम पर्यावरण के साथ प्रत्यक्ष तौर पे जोड़ देते हैं, यानी उनके बीच संबंध स्थापित करते हैं, तो वो समूचा क्षेत्र क्या होगा, आपका पारिस्थितिक तंत्र कहलाएगा। उदाहरण लें कि एक तालाब है, तालाब के अंतर्गत मछलियां हो सकती है, मेंढक हो सकता है, सांप हो सकता है, सूक्ष्म जीव हो सकते हैं, अंदर जो हैं छोटे छोटे शैवाल या ग्रीन प्लांट्स हो सकते हैं, उन सभी में जीव है। अब जीव का उस तालाब का पर्यावरण यानी पानी के साथ जो संबंध होगा वो उस तालाब का इकोसिस्टम कहलाएगा। वहाँ जीव भी बहुत प्रकार के हो गए और वहाँ का जो वातावरण क्या है, वहाँ पानी है, तो उसे हम इकोसिस्टम कहेंगे। अब इकोसिस्टम का बड़ा रूप क्या होगा, बायोम कहलाता है। यानी कि जैसे टुंड्रा बायोम, टैगा बायोम आप सुनते हैं, तो मान लो हिमालयी क्षेत्र है या ऐसे आ, जो है उच्च अक्षांश वाले क्षेत्र हैं जहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, तो उन क्षेत्रों में एक विशेष प्रकार की वनस्पति मिलेगी, विशेष प्रकार के जीव मिलेंगे, तो वहाँ वो पारिस्थितिक तंत्र का काफ़ी बड़ा रूप होगा, इसे हम बायोम कहते हैं। और बायोम से भी और बड़ा रूप जब हम लेते हैं तो उसे जैवमंडल या बायोस्फीयर कहते हैं। सामान्यतः जैवमंडल में जलमंडल, थलमंडल, वायुमंडल तीनों को शामिल कर लिया जाता है। तो इस प्रकार जो हायरार्की देख रहे हैं, पद अनुक्रम देख रहे हैं, जीव से लेके जैवमंडल तक जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो इनमें क्या होती है, जटिलता बढ़ते चलती है। जैसे ए एक सामान्य जीव था, जबकि जैवमंडल में तो समूचा क्षेत्र ही शामिल कर लिया जाता है, जलमंडल, थलमंडल, वायुमंडल। ठीक है, तो इस प्रकार जीव से जैवमंडल की ओर आगे बढ़ते हैं तो जटिलता बढ़ती है और जटिलता बढ़ने के साथ साथ इनका आकार भी बढ़ने लगता है। I hope ये आप समझ गए होंगे। अब आते हैं पेज नंबर टू की ओर। तो पेज नंबर टू आप competition community के बुक में अगर देख रहे होंगे तो ऊपर हेडिंग दिख रहा है पारिस्थितिक तंत्र या इकोसिस्टम। तो इकोसिस्टम के बारे में हमने अभी पढ़ भी लिया और इसके बाद थोड़ा और इसका विस्तार देखते हैं।
पारिस्थितिक तंत्र शब्द का सब, सबसे पहले प्रयोग एजी टेंसले ने प्रयोग किया था। ये काफी महत्वपूर्ण तथ्य है, नोट करिएगा आप। अब जब देखते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र में सभी संगठकों के समूह, सभी घटक के समूह जो पारस्परिक क्रिया में शामिल होते हैं को पारिस्थितिक तंत्र में शामिल कर लिया जाता है। जैसे हम देखते हैं जैविक घटक जिनमें जीवन है, अजैविक घटक जिनमें जीवन नहीं है। अब दोनों के बीच में जटिल क्रियाएं होती हैं और ये जटिल क्रियाओं को सभी को हम पारिस्थितिक तंत्र के अंतर्गत शामिल कर लेते हैं। तो इस प्रकार हम इसे क्या क्या कहेंगे, पारिस्थितिक तंत्र एक ऐसी इकाई होती है जिनके भीतर वे सभी जैविक समुदाय आ जाते हैं जो एक निर्दिष्ट क्षेत्र में या एक विशेष क्षेत्र में एक साथ कार्य करते हैं तथा अजैविक घटक के साथ परस्पर क्रिया करते हैं और ऊर्जा का प्रवाह भी स्पष्टतः निश्चित तौर पर जैविक संरचनाओं के भीतर तो होगा ही होगा, जिनमें विभिन्न तत्वों का सजीव एवं निर्जीव अंशों में चक्रण होता रहता है। दोस्तों ये समझ गए होंगे। अब इनकी कुछ प्रमुख विशेषताएं हैं, उसे भी नोट कर लीजिए। पारिस्थितिक तंत्र की विशेषताएं में सबसे पहले देखते हैं, आप हेडिंग में देख रहे होंगे बुक में, तो पहला बुलेट अगर आपको दिख रहा होगा कि पारिस्थितिक तंत्र पर्यावरण की सबसे छोटी संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई है जो स्वचालित एवं स्वनियंत्रित होती है, यानी वो किसी पर निर्भर नहीं होती, ऑटो मोड में रहती है, स्वतंत्र रूप से वह स्वचालित और स्वनियंत्रित होती है। दूसरा बुलेट पॉइंट आप देख रहे होंगे बुक में कि पारिस्थितिक तंत्र की कोई सीमा नहीं होती, यानी कि आप सोचिए कि एक मान लो जंगल का क्षेत्र है या एक तालाब का क्षेत्र है, भाई जंगल का क्षेत्र अचानक कट भी सकता है, वहां वृक्षारोपण करने के बाद वो बढ़ भी सकता है। तो उनकी सीमा को हम ऐसे ही बांध नहीं सकते या एक निश्चित क्षेत्र को ही इतना ही जंगल होगा ऐसा हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। दूसरा उदाहरण लें कि मान लो एक झील है, उस झील में पानी मान लो कम होते जाता है तो अचानक उस पारिस्थितिक तंत्र का आकार छोटा होता चलता है, लेकिन जैसे उसमें पानी की मात्रा बढ़ जाती है तो वो झील की सीमा यानी पारिस्थितिक तंत्र का आकार बढ़ने लगता है। ठीक है, उसी प्रकार आप किसी नदी या तालाब का उदाहरण भी ले सकते हैं, जंगल का भी ले सकते हैं। तो पारिस्थितिक तंत्र की कोई सीमा नहीं होती, अतः पारिस्थितिक तंत्र की सीमा एक दूसरे पर अतिव्यापित या ओवरलैप हो सकती है। ठीक है, ये समझ गए होंगे। तीसरा देखते हैं, पारिस्थितिक तंत्र छोटा या बड़ा हो सकता है, बिल्कुल, यानी कि एक महासागर भी एक पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है और पानी की एक बूंद भी पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है, क्योंकि पानी की बूंद में भी सूक्ष्मजीव हो सकते हैं, है ना, उसमें वायरस भी हो सकता है, बैक्टीरिया भी हो सकता है, एल्गी भी हो सकता है। ठीक है, तो वहां पे जीव है कि नहीं, इसलिए वो पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है। इस प्रकार देखते हैं अगला कि पारिस्थितिक तंत्र विभिन्न प्रकार की ऊर्जा द्वारा संचालित होते हैं, जिसमें ऊर्जा तथा पदार्थों का इनपुट आउटपुट माने कि अंदर प्रवेश करना और निकलना, ये एक सतत प्रक्रिया होती है जो चलते रहती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए आप बुक में कि पारिस्थितिक तंत्र की उत्पादकता उसमें ऊर्जा की सुलभता पर निर्भर करती है, यानी कि जिस पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा ज़्यादा है वो ज़्यादा उत्पादक होगा। ठीक है, आकार के आधार पर भी इसे कई रूप में बांटा जा सकता है, जैसे कि मैंने बताया कि पानी की एक बूंद भी है वो पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण है, तालाब है, महासागर है, झील है। तो ये छोटे अलग-अलग आकार के आधार पे इन्हें हम बांट सकते हैं। स्थायी अस्थायी दोनों प्रकार के आप इसमें पारिस्थितिक तंत्र को देख सकते हैं। और एक और महत्वपूर्ण पॉइंट है, यह एक ओपन सिस्टम है, एक खुला तंत्र है। ठीक है, तो इस प्रकार अगर आप पारिस्थितिक तंत्र के बारे में जो महत्वपूर्ण तथ्य है आप नोट कर लिए होंगे, सुन लिए होंगे।